दोस्तों 2019 से वेट करते करते अब जाकर के 2022 में sis GTO का भर्ती आया है। तो यदि आप एसआईएस सिक्योरिटी कंपनी में एज अ ऑफिसर जुड़ करके इसमें अपना करियर बनाना चाहते हैं तो एसआईएस आपको ये बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी दे रही है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आप लोगों को इस भर्ती के बारे में पूरा कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं, जैसे कि हाइट, एज, क्वालिफिकेशन, सैलरी, आपको क्या-क्या फैसिलिटी मिलेगा, इसका एग्जाम डेट, एग्जाम कितने फेज में होता है, मतलब इस भर्ती से रिलेटेड, इसका ज्वाइनिंग प्रोसेस से रिलेटेड हम आपको हर एक चीज़ इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिएगा और यदि अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा सिक्योरिटी, सेफ्टी और जॉब से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम आपको बता दें कि ये जो फॉर्म है इसको आप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। यदि आप ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको इसका ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा, W W W dot S I S India dot com और दूसरा वेबसाइट है W W W dot S S C I India dot com. तो इन दोनों वेबसाइट में से किसी एक पर जाकर के आप फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों यदि आप ऑनलाइन अप्लाई कीजिएगा तो वहां पे आपको एप्लीकेशन फी फाइव हंड्रेड रुपये पे करना होगा, वो भी ऑनलाइन। वहीं यदि आप ऑफलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो ऑफलाइन अप्लाई करने के लिए आपको इसके ब्रांच ऑफिस में या फिर इसके ट्रेनिंग सेंटर पे जा करके फॉर्म अप्लाई करना होगा। दोस्तों वहां भी जब आप फॉर्म अप्लाई करने के लिए जाइएगा तो आपको पाँच सौ रुपये फॉर्म फी देना होगा। दोस्तों ये तो फी के बारे में रहा और कहां से आप कैसे कैसे अप्लाई कर सकते हैं उसके बारे में। दोस्तों हम वीडियो के लास्ट में आप लोगों को स्टेट कोऑर्डिनेटर का भी नंबर देने वाले हैं, जिससे आप कांटेक्ट करके इस भर्ती के बारे में सारा चीज़ जान सकते हैं। तो दोस्तों अब हम शुरू करते हैं इसका और बातें, जैसे कि यदि आप इसमें भर्ती होना चाहते हैं तो मिनिमम क्वालिफिकेशंस आपका ग्रेजुएट होना चाहिए या फिर इसके समकक्ष जैसे कि बीटेक वगैरह। वहीं दोस्तों एज की बात करें तो एज आपका 21 साल से 37 साल के बीच होना चाहिए, हाइट 170 सेंटीमीटर होना चाहिए। दोस्तों यदि आप एनसीसी कर रखे हैं या फिर एमबीए कर रखे हैं या फिर आपका खेल कूद में इंटरेस्ट है और आप कोई स्टेट लेवल पे गेम खेल चुके हैं या फिर नेशनल लेवल का कोई गेम खेल चुके हैं और आपके पास सर्टिफिकेट है तो दोस्तों आपको इस भर्ती में वरीयता दिया जाएगा, यानी कि आपको प्रियोरिटी दिया जाएगा, सबसे पहले आपको सेलेक्ट करने का प्रयास किया जाएगा। दोस्तों अब हम बात करते हैं सैलरी के बारे में। तो इस भर्ती में यदि आपका सिलेक्शन हो जाता है और आप S I S G T O thirty seven batch में एज अ ऑफिसर ज्वाइन कर जाते हैं तो आपका सैलरी एनुअली साढ़े तीन लाख रुपए होगा। दोस्तों इसको यदि मंथली कन्वर्ट करें तो अप्रॉक्स तीस हजार रुपये आपका मंथली सैलरी होने वाला है। अब दोस्तों फॉर्म अप्लाई करने का जो डेट है उसके बारे में हम आप लोगों को बताते हैं। तो फॉर्म अप्लाई शुरू हो चुका है, तो आप इसको ऑनलाइन भी जाकर के अप्लाई कर सकते हैं और ऑफलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों ऑफलाइन अप्लाई करने का भी हम तरीका आप लोगों को बता दिए और ऑनलाइन अप्लाई करने का भी तरीका बता दिए।
अब दोस्तों हम आप लोग को ये बताते हैं कि इसका रिटन टेस्ट डेट कब कब है, क्योंकि जो फॉर्म अप्लाई करने का डेट है वो इसका रिटन टेस्ट डेट से पहले तक आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका जो रिटन टेस्ट है वो है एक 26 जून को, उसके बाद 10 जुलाई और 24 जुलाई, ये तीन डेट को इसका रिटन टेस्ट डेट है। दोस्तों ये जो टेस्ट है वो अलग-अलग सेंटर पे ये तीनों डेट पे होगा, लेकिन ये फर्स्ट टेस्ट है, यानी कि यदि आप एक टेस्ट डेट में पार्टिसिपेट कर जाते हैं तो आपको ये दोनों टेस्ट डेट है इसमें पार्टिसिपेट नहीं करना होगा। उसके बाद आ, आप जब टेस्ट आपका कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद में आपका इंटरव्यू के लिए आपको बुलाया जाएगा, यदि आप टेस्ट पास कर जाते हैं तो। दोस्तों ये इंटरव्यू आपका तीन दिन का होगा, अलग-अलग इंटरव्यू का आ, जो फेजेस है उसमें आपका आ, टेस्ट किया जाएगा। उसके बाद जब आप वो इंटरव्यू वहां से क्लियर कर लोगे उसके बाद फाइनली आपको दिल्ली बुलाया जाएगा, वहां पे आपका फाइनल इंटरव्यू होगा, उसके बाद आपका फाइनल सिलेक्शन होगा, then आपका ट्रेनिंग शुरू होगा। तो ये रहा इसका सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। आपका इसमें फाइनल सिलेक्शन हो जाता है और आप GTO ज्वाइन कर लेते हैं तो दोस्तों आप कौन-कौन से पद पे काम करोगे क्या आपको पता है? यदि नहीं तो आप जान लीजिए, आप असिस्टेंट सिक्योरिटी ऑफिसर के पद पे काम कर सकते हैं, असाइनमेंट मैनेजर के तौर पे आपका नियुक्ति हो सकता है, यूनिट कमांडर के पद पे आपका नियुक्ति हो सकता है, असिस्टेंट मैनेजर ऑपरेशन के पद पे आपका नियुक्ति हो सकता है। दोस्तों और भी कुछ कुछ पद है जिन पे GTO बैच का जो भी कैंडिडेट होते हैं उन लोगों को नियुक्ति दिया जाता है ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाने के बाद। दोस्तों इसका ट्रेनिंग से रिलेटेड भी हम सारा जानकारी उस वीडियो में दे दिए हैं, तो उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जा करके जरूर एक बार उस वीडियो को देखिएगा। दोस्तों यदि आप इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो स्क्रीन के ऊपर हम स्टेट कोऑर्डिनेटर का जितना भी नंबर है जिन जिन राज्यों का उन सब का नंबर फ्लैश हम कर दे रहे हैं, तो आप वीडियो को रोक करके आप अपने स्टेट का नंबर नोट डाउन करके आप फॉर्म अप्लाई करने से रिलेटेड सारा जानकारी आप उस नंबर पर कॉन्टैक्ट करके ले सकते हैं। दोस्तों आपको एक चीज़ बता दें कि जो नंबर है कोशिश कीजिएगा ऑफिस टाइम पे करने का, ना कि रात में या फिर बिल्कुल सुबह सुबह। तो ये जानकारी आपको दोस्तों कैसा लगा, यदि आ, हम आपको डिटेल में समझा पाएँ, अच्छे से बता पाएँ तो दोस्तों वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब भी हम सिक्योरिटी, सेफ्टी और जॉब से रिलेटेड वीडियो लेकर के आए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और सबसे पहले उस वीडियो को आप देख सकें। दोस्तों हम आपको इस भर्ती के बारे में कोशिश कर देंगे। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।